हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का नए ब्लॉक में दोस्तों आज हम लोग बनारस के स्टी घाट में हैं और इस घाट से हम लोग बड़ी नाव से गंगा की सहर करने वाले हैं तो आए शुरू करते हैं इस नए ब्लॉक को तो दोस्तों यह रही हमारी नाव इसी नाव से हम लोग गंगा की सेकरकंव करने वाले हैं तो आईए न अवर चलते Z दोस्तों नाव के अंदर यह ?? यह बैठने में जगह है आप लोग ऊपर लोग नहीं जा सकतेिं पुजूर्प लोग या बेचने में के लिए लूपर चलें तो दोस्तों आप लोग नाव के उपर आ चुके हैं आप देख सकते हैं कि कितना स्पेस इस नौ में कम से कम नबे लोग आराम से आ सकते हैं इस उपर वाले भाग में नाव के और ये बच्चे कुछ फूल बेच रहेंगी आप लोग खरीद लीजिए दोस्तों कुछी छण में हमारी नाव चलने वाली है और आप लोग देख सकते कि कितना सुन्दर नजारा दीक रहा है नाव से घाटों का और यह असी घाट है दोस्तों यहांपर आरती शुरू हो गई है यहांपर असी घाट की आरती होने लगी है और हम लोगना उसे करनेंगे हर महादेव के नारे के साथ हमारी नाव अपने सफर के लिए निकल पड़ी है तो दोस्तों बहुत ही सुन्दर सफर होने वाला है बहुत ही मजा आने वाला है आप लोग किस ब्लॉग में तो बने रहिएगा अंदर तक हमारे साथ कि तो आप लोग क देख सकते हैं किस अगर आप लोग बनारस है तो रंका इसके बनारस कुछ नहीं है है दोस्तों मैं आप बता दूं कि बनारस मंतिरों यम घाटों के लिए प्रसिद्ध है और अच्पी दुनिया के सबसे प्राचीन सहरों दोस्तों अभी हमारी नाव की तरफ फिय यह फजो से बड़ रहे है और हम लोग फार सोमे की तरफ पहुचने वाले हैं और होंहां की आरति देख पाते औरे दोग देख पाते हैं तो कि थोड़ा लेठ हो को चुका है महां की 37 बजे तक हो जाती है कि कितना ही सुन्दर मन मुहक मन तर्मुध कर देने वाला द्रिश दिख रहा है दोस्तों यह चोटी-चोटी नाये जिस द्रिश्च को और भी सुन्दर्ता परदान कर रही है दोस्तों इन लाइटों की रोष्णी ने घाटों की सुन्दर्ता को और बढ़ा दिया है का सकते हैं कि घाटों की सुन्दर्ता में चार चान लगा दिया है दोस्तों यह तैयारियां जो लाइटे दिख रही है देवदीवाली के लिए कि गई देवदीवाली को बनारस में बहुत भवे तरीके से मनाया जाता है बनारस के खाटों को बहुत भवे तरीके से स्याया जाता है और लाखों के भीड होती है दोस्तों और बहुत दूर दूर से लोग आते हैं इस देवदीवाली के तेहवार को देखने के लिए तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर लाइट एंड साउंड सो की भी विवस्था की गई है और सामने से जो दो क्रूज आ रही हैं दोस्तों रंगा में क्रूज भी चल भी हैं अवन आरस में यह दो छोटी-छोटी क्रूज भी है और यह पानी वाला जहाज है दोस्तों अभी हाली में मनारस में एक पोर्ट बनके तयार हुआ है बंदरगाह तयार हुआ है जहां से व्यापार जहाजों के द्वारा होगा तो सायद उसी के लिए जहाज वही पोर्ट के लिए जा रही है और बातों ही बातों में दोस्तों हम लोग दसासों में घाट पर पहुंच गए हैं और यहां पर आरती चल रही है समापन की दौर में आरती है तो आप लोग देख सकते हैं कि जू हिरной के दोस्तों आप लोग देखनेकी दुसा समेक की भव można कि औहुत ही संदर आरणित होती है दोस्तों यहाँ पे और बहुत ही विड होता है दोस्तों और दोस्तों यहां पर नाओ के द्वारा एडवर्टाइज्मेंट भी होता है प्रचार भी होता जैसा कि आप लोग तेक रहे हैं नाओ वाले पूर्ड लगा-लगा के घूम रहे हैं सब कर दोका से लकः लगान था लोगा है टामतल सबस्तों आप साय को सिन तो दोस्तों आज की मज़्दूरी हम ही खतम करते हैं यह ब्लाग आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तों इस वीडियो के एक पाट और आने वाला है इसमें हम नाव के द्वारा करीब से घाटों को दिखाएंगे घाटों का दर्संद कराएंगे बाकी आप लोग मस्त रहें घुमते रहें इंजवाय करते रहें तो तक के लिए बाए बाए